Hello everyone, welcome to my nursing classes. My name is Shiphali. Recently I done my BSc nursing. So today I am going to discuss about fetal circulation. Fetal circulation जो है एक टॉपिक है, वो आता है कहाँ पे? ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनिकोलॉजिकल नर्सिंग में, ठीक है। तो उसमें हम ये पढ़ते हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं Fetal Circulation की। तो Fetal Circulation हम ये पढ़ने वाले हैं कि जब जो फीटस है वो मदर के वूम के अंदर उसका जो सर्कुलेशन है वो किस तरीके से होता है, तो हम मेनली यहाँ पर ये जानने वाले हैं, ठीक है। जनरली जो ह्यूमन हार्ट की सर्कुलेशन है वो सभी को ऑलरेडी पता है, वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है, ठीक है, और यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट है। सो लेट्स स्टार्ट। तो हम सभी को पता है कि जो Fetal Circulation है इसमें क्या होता है, प्लेसेंटा होता है। एक प्लेसेंटा से क्या होता है, प्लेसेंटा से अम्बिलिकल कॉर्ड जुड़ी होती है, और अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, दो हमारे पास अम्बिलिकल वेन प्रेजेंट होती है इनिशियली स्टेज में, और दो हमारे पास अम्बिलिकल आर्टरीज प्रेजेंट होती हैं। तो क्या होता है यहाँ पर इनिशियली जो फोर्थ वीक्स के बाद क्या होता है, जो एक अम्बिलिकल वेन्स जो दो होती है उसमें से एक डिसअपियर हो जाती है। तो यहाँ पर याद रखने वाली बात ये है कि जो फीटस है अम्बिलिकल कॉर्ड, फीटस के अम्बिलिकल कॉर्ड में क्या होता है, एक अम्बिलिकल वेन एंड दो अम्बिलिकल आर्टरीज प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो अब जो सर्कुलेशन होती है अब हम वो डिस्कस करते हैं। तो मेनली क्या होता है, प्लेसेंटा होता है, प्लेसेंटा से अम्बिलिकल कॉर्ड अटैच है और अम्बिलिकल कॉर्ड से अम्बिलिकल वेन। तो जो अम्बिलिकल वेन है, ठीक है, ये जो हमारी अम्बिलिकल वेन है ये क्या करती है, फ्रेश ब्लड लेकर आती है प्लेसेंटा से, ठीक है। तो फ्रेश ब्लड जो आता है वो फ्रेश ब्लड क्या करती है, ये लीवर को सप्लाई, इसकी एक ब्रांचेस तो क्या होती है वो लीवर को सप्लाई करती है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, जो लीवर को जो ये ब्रांच सप्लाई कर रही है तो लीवर से और इंफीरियर वेना कावा के बीच में हमारे पास एक शंट प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो उस शंट को हम क्या बोलते हैं, डक्टस वेनोसस। ये हमारे पास एक बाईपास प्रेजेंट होता है, ठीक है, फीटस के अंदर। अब ये बाईपास क्या करता है, जो ब्लड है उसको कहाँ दे रहा है, ये इंफीरियर वेना कावा में सप्लाई कर रहा है, ठीक है। अब इंफीरियर वेना कावा से ब्लड कहाँ आता है हमारे पास, राइट एट्रियम में। अब जब राइट एट्रियम में हमारे पास फ्रेश ब्लड आ चुका है तो वहाँ से क्या होता है, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच में यहाँ पर एक शंट प्रेजेंट है, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, फोरामन ओवल। तो मेजॉरिटी ऑफ ब्लड क्या है, जो भी हमारा राइट एट्रियम में आया, अब वहाँ पर एक क्या है, बाईपास प्रेजेंट है, ठीक है। सपोज करिए ये हमारा क्या है, राइट एट्रियम, ठीक है, ये हमारा राइट एट्रियम है और ये हमारा क्या है, लेफ्ट एट्रियम है, ठीक है। अब राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच में क्या है, एक होल प्रेजेंट है। तो यहाँ से जो ब्लड हो रहा है वो कहाँ जा रहा है हमारा, लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है। तो जो मेजॉरिटी ऑफ ब्लड है वो हमारा लेफ्ट एट्रियम में जा रहा है, किसके थ्रू, फोरामन ओवल के थ्रू, जो कि एक सेकेंड शंट है, ठीक है। उसके थ्रू कहाँ जा रहा है, लेफ्ट एट्रियम में। अब लेफ्ट एट्रियम से कहाँ जाएगा ब्लड, लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से फिर ये कहाँ जा रहा है, आयोटा में। देन उसके बाद क्या हो रहा है, मेजोरिटी ऑफ ब्लड तो हमारा फोरामन ओवल जो शंट है उसके थ्रू लेफ्ट एट्रियम में आ गया, लेकिन क्या होता है, जो लेस अमाउंट ऑफ ब्लड है वो हमारा राइट वेंट्रिकल में जाता है, ठीक है। अब राइट वेंट्रिकल से क्या कर रहा है ये, राइट वेंट्रिकल से यहाँ पर जो हमारा ब्लड है वो पल्मोनरी ट्रंक में जा रहा है, ठीक है। अब पल्मोनरी ट्रंक में जा रहा है, अब यहाँ पर जो हमारे लंग्स हैं ये क्या है, ये फंक्शनल नहीं है। जो हमारे यहाँ पर लंग्स हैं ये फंक्शनल नहीं होते, इनमें फ्लूइड फिल्ड होता है बेबी में, ठीक है, जो फीटस होता है उसमें। तो इसी वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पर एक हमारे पास बाईपास प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब ये बाईपास क्या कर रहा है, अब लंग्स तो काम नहीं कर रहे, तो ये बाईपास क्या करता है, उस ब्लड को डायरेक्ट ये आयोटा में ट्रांसफ़र करता है उस ब्लड को, ठीक है। तो ये थर्ड शंट है जो क्या कर रहा है, डक्टस आर्टेरियोसिस कहते हैं इसको, और ये क्या कर रहा है, डायरेक्ट आयोटा में ब्लड सप्लाई कर रहा है। अब आयोटा से हमारा ब्लड कहाँ जा रहा है, सिस्टमिक सर्कुलेशन में, then systemic circulation से अम्बिलिकल आर्टरीज के थ्रू ये फिर से प्लेसेंटा में जा रहा है। तो ये पूरी सर्कुलेशन ये है फीटल की जो सर्कुलेशन है। तो इसमें जो हमारे पास मेन चीज़ है, जो मेन पॉइंट्स है वो लर्न करने वाले ये हैं कि इसमें एक शंट प्रेजेंट होता है, that is ductus venosus, then second one shunt that is foramen ovale, then third one that is ductus arteriosus. इसमें तीन शंट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। हमें ये इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है। इसमें क्या होता है, जो अम्बिलिकल when, एक एक्सेप्शनल बात है कि जो अम्बिलिकल when होती है इसमें वो क्या करती है, इसमें फीटस में वो क्या कर रही है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। लेकिन जो अम्बिलिकल आर्टरीज होती हैं वो क्या करती हैं, वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर कर आती है, जो भी मिक्स्ड ब्लड है, because यहाँ पे प्योरीफाई तो हो नहीं रहा है, तो वो क्या हो गया, मिक्स्ड हो गया, डीऑक्सीजनेटेड एंड ऑक्सीजनेटेड दोनों मिक्स है, तो वो, वो उस ब्लड को लेकर आती है, ठीक है। और लेकिन हम जनरली क्या पढ़ते हैं, ह्यूमन हार्ट में जो वेन्स होती हैं वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं और जो आर्टरीज होती हैं वो ऑक्सीजनेटेड कैरी कर रही हैं, लेकिन फीटल के केस में अपोजिट है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या पढ़ा, डक्टस वेनोसस जो कि प्रेजेंट है हमारा लीवर और राइट एट्रियम, लीवर और इंफीरियर वीना कावा के बीच में, ठीक है। अम्बिलिकल वेन क्या कर रही है, लीवर को ट्रांसफर कर रही है, then liver से बाईपास होकर ब्लड कहाँ जा रहा है, इंफीरियर वीना कावा में, ठीक है। और दूसरा शंट जो प्रेजेंट है वो हमारा राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के बीच प्रेजेंट है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फोरामेन ओवल। एंड जो थर्ड शंट है वो हमारा पल्मोनरी ट्रंक और आयोटा के बीच में प्रेजेंट है, जिसको हम क्या बोलते हैं, डक्टस आर्टेरियोसिस। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट थे हमारे ये लर्न करने वाले थे, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं जो हमने यहाँ पर शंट की बात करी है, ठीक है, जो हमने यहाँ पर शंट की बात करी है, तो अब ये शंट जो होते हैं इनका फंक्शनल क्लोजर और एनाटॉमिकल क्लोजर कब कब होता है, because अगर इनका क्लोजर नहीं होगा तो यहाँ पर भी कंडीशंस अराइज हो जाएंगी। जैसे कि यहाँ पर एक सेकेंड है हमारा फोरामेन ओवेल जो शंट है वो हमारा कहाँ पे पाया जाता है, राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम के बीच में। तो अगर ये आफ्टर बर्थ भी ये अगर सेम प्रोसेस चलेगा तो इससे हमारे पास एक डिजीज़ हो जाती है, ठीक है। बच्चों में ये डिजीज़ देखने को मिलती है आफ्टर बर्थ, जिसे हम क्या बोलते हैं, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, यानी कि दोनों एट्रियम में, राइट एट्रियम में और लेफ्ट एट्रियम में एक होल प्रेजेंट है, जिसकी वजह से ब्लड जो मेजोरिटी ऑफ ब्लड है वो कहाँ चला जा रहा है, लेफ्ट एट्रियम में। तो ये एक हार्ट डिजीज़ भी हो जाती है अगर ये सही टाइम पे क्लोजर ना हुआ हो तो, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं इनका टाइमिंग की, ये कब कब इनका फाइन जो फंक्शनल क्लोजर है वो कब हो रहा है और एनाटॉमिकल क्लोजर कब हो रहा है। तो फर्स्ट शंट हम यहाँ पर बात करने वाले हैं डक्टस आर्टेरियोसिस। डक्टस आर्टेरियोसिस वो शंट है जो हमारा पल्मोनरी ट्रंक और आयोटा के बीच में प्रेजेंट होता है। तो डक्टस आर्टेरियोसिस क्या हो रहा है, इसका फंक्शनल क्लोजर यानी कि ये काम करना कब बंद कर देता है, ten to ninety six hours after birth. इसका जो काम करना है वो बंद कर देगा। और जो एनाटॉमिकल क्लोजर है, जो स्ट्रक्चर्स होंगे हार्ट के अंदर, वो कब बंद होते हैं, two to three weeks after birth, ठीक है। ये बात किसकी थी, डक्टस आर्टेरियोसिस की। Then second one that is foramen ovale. तो जो फोरामेन ओवेल है जो कि मैंने बताया आगे चल के क्या कॉज करता है, अगर वो सही टाइम पे क्लोज नहीं होता है तो वो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट को भी कॉज करता है, ठीक है। तो इसका जो फंक्शनल क्लोजर है यहाँ पर आप देख रहे हैं within several minute after birth, यानी कि जैसे ही बेबी ने बर्थ लिया इंट्रा यूट्राइन लाइफ से एक्स्ट्रा यूट्राइन लाइफ में आएगा तभी क्या होगा, उसका जो फोरामेन ओवेल है वो जो शंट है वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसका एनाटॉमिकल क्लोजर कब होता है, वन ईयर आफ्टर बर्थ। ये इंपॉर्टेंट है, इसको लर्न करिएगा। Then यहाँ पर आता है डक्टस वेनोसस। डक्टस वेनोसस जो है ये हमने शंट कहाँ पढ़ा था कि जब भी प्लेसेंटा से जो अम्बिलिकल वेन अटैच होती है वो एक ब्रांच उसकी लीवर को देती है, then liver और इंफीरियर वीना कावा के बीच में शंट प्रेजेंट होता है, that is ductus venosus. इसका जो फंक्शनल क्लोजर है वो भी क्या हो रहा है, within several minute after birth, यानी कि बच्चा जैसे ही डिलीवर होगा उसके तुरंत बाद ये शंट जो है अपना फंक्शनली काम करना बंद कर देगा, ठीक है। और इसका जो एनाटॉमिकली क्लोजर है यानी कि स्ट्रक्चर है वो कब हमारा यहाँ पर बंद हो रहा है, वो हो रहा है हमारा यहाँ पर थ्री टू सेवन डेज पे, ठीक है। वो हमारा क्लोज हो रहा है थ्री टू सेवन डेज पे, ठीक है, three to seven days after birth. तो ये जो तीनों चीज़ हैं ये इंपॉर्टेंट शंट है आफ्टर नर्सिंग। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव की भी तैयारी करते हैं तो भी आप ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लर्न कर सकते हैं, ठीक है। Then अब हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर एक मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है, अगर आप लोग देखना चाहें तो ये भी आप देख सकते हैं, because ये अगर आप एग्ज़ाम में ऐसा ड्रॉ करके आते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please like and share and subscribe ज़रूर करिए।